So good afternoon everyone. Start करते हैं आज हम लोग नंबर सिस्टम का लेक्चर नंबर टू, जहां पर इसके पहले हम लोगों ने देख लिया है, क्या क्या देख लिया है। नेचुरल नंबर देखा था। नेचुरल नंबर देखने के बाद मैंने होल नंबर आपको बताया था। होल नंबर के बाद हम लोगों ने रेशनल नंबर देखा था एंड रेशनल नंबर के बाद irrational number and then we have talk about real number. ठीक है, उसके बाद हमने आपको बताया था कि दो गिवन रेशनल नंबर्स के बीच इनफाइनाइट रेशनल नंबर्स होते हैं और उन इनफाइनाइट रेशनल नंबर को कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो हमने दो मेथड इसके इसके रिगार्डिंग आपको बताया था। ठीक है, now the next idea is how we will represent an irrational number on the number line. ठीक है, नंबर लाइन पर मैं इरेशनल नंबर्स को कैसे रिप्रेजेंट करूंगा। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला नंबर लेते हैं। ठीक है, सबसे पहला नंबर लेट से मैंने इस टाइप का एक नंबर लिया, इस टाइप का एक नंबर लिया, तो इस टाइप का एक नंबर लिया रूट अंडर टू। ठीक है, और इसको मैं रिप्रेजेंट करना चाहता हूं, रिप्रेजेंट करना चाहता हूं number line, to represent to represent on a number line, on a number. कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, किसी को कोई आइडिया है? स्कूल में I think पढ़ लिया होगा आप लोगों ने, किसी को कोई आइडिया? जस्ट हाँ,
सर उसका जो वैल्यू होता है ना सर 1.414 करके अप्रॉक्स में जो आता है सर उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं।
नहीं वो एग्जैक्ट नहीं होगा, ध्यान दीजिए, हम कर सकते हैं लेकिन ये एग्जैक्ट वैल्यू देता ही नहीं है, तो एग्जैक्ट रिप्रेजेंटेशन आप नहीं कर पाओगे, राइट। लेकिन मैं नंबर लाइन, क्योंकि अगर देखिए लेट से आपने क्या किया कि वन यहाँ पर है, टू यहाँ पे है, one point four one four, one point four one four और भी इस तरह से करते करते ये बहुत सारे नंबर्स आते हैं। तो आपने लेट से मैं मान लिया कि वन पॉइंट फोर वन यहाँ पर है, ये वन है, ये टू है, तो इसके बीच आपको वन पॉइंट फोर मिल गया, फोर वन फोर ले लिया। लेकिन इसके बाद तो और भी डिजिट्स मिलेंगे ना, और जानते हैं कि हर इस नंबर लाइन का हर पॉइंट जो होगा वो वो किसी ना किसी रियल नंबर को शो करता है। तो अगर आपने इसको देख, अगर आपने इसको दे दिया यहाँ पर कि ये रूट अंडर टू की वैल्यू है, तो रूट अंडर टू इसके बाद तो और डेसिमल में आगे चलते जाएगा। ठीक है, तो एग्जैक्ट लोकेशन ये नहीं हुआ। ठीक है, तो कैसे हम लोग करेंगे वो देख लीजिए। देखिए,
सर वो ट्रायंगल वाला बना के सर एग्जैक्ट निकाल।
हाँ ट्रायंगल वाला है, गुड। पहले मैं क्या करता हूं कि मैं देखता हूं कि मुझे रूट टू कैसे मिलेगा। रूट टू कैसे मिलेगा, एक बार एक राइट एंगल ट्रायंगल को ऑब्जर्व कीजिए।
राइट एंगल ट्रायंगल को ऑब्जर्व कीजिए। इस राइट एंगल ट्रायंगल में अगर मैं बेस का साइड लेंथ वन ले लेता हूं, इसका साइड लेंथ मैं वन यूनिट ले लेता हूं और इसका परपेंडिकुलर का साइड लेंथ भी मैं वन यूनिट ले लेता हूं, ठीक है। और इस ट्रायंगल का नाम है लेट से ए बी सी, इसका नाम ए रख देते हैं, बी रख देते हैं एंड सी रख देते हैं, ठीक है। तो in right angle triangle, in right, थोड़ा सा सही लिखना चाहिए, in right angle triangle, right को आर टी लिख दे रहे हैं simply, in right angle triangle ABC, ये तो आप जानते ही होंगे, पाइथागोरस थ्योरम तो जानते ही होंगे, राइट। तो आप कह सकते हो कि एसी का जो स्क्वायर होगा वो मुझे क्या मिलेगा, ए बी का स्क्वायर मिलेगा प्लस बीसी का स्क्वायर मिलेगा, बीसी का स्क्वायर। देयरफॉर एसी का स्क्वायर मैं बोलूंगा, एसी की वैल्यू मैं बोलूंगा कि ये मुझे इस side square root of A B square plus B C square मिलेगा, प्लस बी सी स्क्वायर। इसकी वैल्यू एसी ए बी जो हमने लिया है वन यूनिट लिया है, तो वन का स्क्वायर वन हो जाएगा और ये भी वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, तो ये मुझे क्या मिल जाएगा, रूट अंडर टू। तो मैं देख रहा हूं कि रूट अंडर टू की वैल्यू जो मुझे मिल रही है वो मैं किसी राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस की तरह ट्रीट कर सकता हूं। This root under two can be treated as the length of a hypotenuse whose basis and perpendicular is one unit, right? यानी कि मैं अगर किसी ट्रायंगल का बेस और हाइपोटेनस वन यूनिट ले लेता हूं तो उसमें हाइपोटेनस की जो वैल्यू होती है वो रूट अंडर टू आती है, and this root under two is, तो इसका मतलब ये हाइपोटेनस की तरह ट्रीट कर लेंगे और हम अपना काम कर सकते हैं। तो उसी तरह हम क्या करेंगे कि मुझे रूट अंडर टू का को अगर प्लॉट करना होगा, इसको रिप्रेजेंट करना होगा, तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले नंबर लाइन को ड्रॉ करता हूं। सबसे पहले नंबर लाइन को ड्रॉ करता हूं, और इधर करना पड़ेगा नीचे। नंबर लाइन को लेट से मैंने ड्रॉ कर लिया, ठीक है। इस तरह से मैंने नंबर लाइन को ड्रॉ किया, नंबर लाइन को ड्रॉ किया और यहां पर मैंने कहीं पर मान लिया कि मुझे ओरिजिन यहाँ पे जीरो मिल रहा है। सभी को दिखाना कोई जरूरी नहीं है, ये मैंने जीरो मान लिया यहाँ पे।
यहाँ पे मैंने जीरो मान लिया। अब मैं इसका एक एक यूनिट क्या कर दूंगा, फिक्स। यहाँ पे बनाना सही नहीं रहेगा, इसके लिए मैं बैकग्राउंड चेंज कर देता हूँ, बैकग्राउंड चेंज कर देता हूँ, ज्यादा बेटर है, एग्जैक्ट आपको दिखने का स्केलिंग के साथ। ठीक है, तो देखिए लेट से मैंने नंबर लाइन यहाँ से बना, नंबर लाइन दिख रहा है, ठीक है। अच्छा ये थोड़ा सा इसके जैसा ही हो गया, हम ना कुछ दूसरे कलर का, ये ब्लू वाला ज्यादा बेटर रहेगा, ब्लू वाला ज्यादा बेटर रहेगा। देखिए ये दिख रहा होगा, ये दिख रहा है। यहां पर मैंने कहीं जीरो मान लिया, यहां पर मैंने कहीं जीरो मान लिया, let say this one is zero, ठीक है। फिर एक यूनिट मैंने इसको मान लिया, एक यूनिट इसको मान लिया, फिर मैंने क्या किया, एक यूनिट इसको मान लिया, दो दो बॉक्स को एक एक यूनिट मान रहा हूं, ठीक है। तो ये मुझे मिल गया वन, ये भी मुझे मिल गया टू, ये मुझे मिल गया थ्री, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, मैं देख रहा हूं कि इस दो बॉक्स की का जो डिस्टेंस है वन यूनिट है, यानी कि ये मुझे वन यूनिट मिल गया यहां से यहां तक, यहां से यहां का जो लेंथ मिल गया मुझे वो वन यूनिट मिल गया। अब मैं वन यूनिट का लेंथ ऊपर भी ले लेता हूं, देखिए वन यूनिट का लेंथ आप अगर इसको कॉपी में बनाओगे ना तो पहले मेथड सीख लीजिए तब उसको बताता हूँ। ये भी दो बॉक्सेस को मैंने ऊपर भी वन मान लिया, ठीक है। और क्या करेंगे आप, अब आप क्या करेंगे, यहां पर इसको जीरो को सेंटर मानते हुए, जीरो को सेंटर मानते हुए और इस जीरो से यहां तक, इस पॉइंट तक आप अपने प-, जो भी आपका, जैसे परकाल से हम लोग इसको बनाएंगे, ठीक है, डिवाइडर से बनाते हैं, तो डिवाइडर से हम क्या करेंगे, एक यूनिट का लेंथ आगे काटेंगे, फिर उतना ही लेंथ आगे काटते जाएंगे, आगे काटते जाएंगे, और वन पर आकर मैं क्या करूंगा, एक यूनिट का लेंथ वर्टिकली कट करूंगा। एक यूनिट का लेंथ वर्टिकल कट करने के बाद मैं अपने डिवाइडर को इस तरह से फिक्स करूंगा या उसको इस तरह से सेट करूंगा कि उसका एक जिस पर फिक्स करने वाला जो एंड रहता है ना, उसको इस ओ पर फिक्स करके और डिवाइडर को इस तरह से स्ट्रेच करूंगा कि वो पी तक चला जाए, इस तरह से पी तक चला जाए। पी तक च-, चलने के बाद आप क्या करोगे कि ओ को सेंटर मानते हुए और ओपी रेडियस लेते हुए उसको आगे की तरह ड्रॉ करोगे, उसको आगे की तरह क्या करोगे, ड्रॉ करोगे, यानी कि एक सेमी सर्कल बनाओगे, सेमी सर्कुलर आर्क बनाओगे। तो आर्क बनाओगे ना तो ये आर्क आगे जाकर इस तरह से कट कर रहा होगा, ये आर्क आगे जाकर इस तरीके से कट करेगा।
इस तरह से कट करेगा। और जहां पर ये कट करेगा ना नंबर लाइन को, वही वाला डिस्टेंस, लेट से ये वाला डिस्टेंस मान लीजिए ए हुआ, ये डिस्टेंस क्या हो गया मान लीजिए ए हुआ, तो यही ओ ए का लेंथ जो होगा ना, लेंथ ऑफ ओ ए, ये क्या हो जाएगा, रूट अंडर टू हो जाएगा, ठीक है। और ये लेंथ ऑफ ओ ए कितने आए, ये कैसे आएगा गाइस, तो ये देखिए, ये आपने जैसे ही इसको सेट किया हुआ है इसके बराबर, ये जो लेंथ मिला है आपको रेडियस ओपी के बराबर मिला है। बात आया समझ में क्या? Is it clear to everyone?
Yes sir. Yes sir.
क्या करना होगा, cut cut equal lengths, equal lengths on the number line, on the number line, on the number line, number line, ठीक है, with the help of divider, with the help of, help of divider, divider के हेल्प से, ठीक है। फिर क्या करोगे, D E R, divider. Now at, at one, at one क्या करोगे, cut a unit length, cut a unit length. Unit length का मतलब जितना इक्वल लेंथ आप ले रहे थे उसी को यूनिट लेंथ मानेंगे। Cut a unit length, unit length at 90 degree, 90 degree का एंगल बनाने आता होगा आपको, एट 90 डिग्री, ठीक है। Now, now taking, taking O as centre, O को मतलब origin, O as centre and OP as radius, as OP as radius, ठीक है, OP as radius, draw a circle, draw a, पूरा सर्कल नहीं, सर्कुलर आर्क कर दीजिए, draw a circular, Draw a circular arc arc. This arc, yeah, the point the point on the number line, on the number line, on the number line at which at which this arc this arc hits hits is the required is the required length is the required length. वही आपका रिक्वायर्ड लेंथ होगा, राइट? यानी कि ये आपको अगर रूट अंडर टू मिला है तो ये भी आपको रूट अंडर टू ही मिलेगा, यानी कि यहाँ से यहाँ ओ ए का डिस्टेंस रूट अंडर टू हुआ, ठीक है?
सर सर आप बोले ना सर डिवाइडर से सर दो इक्वल लेंथ लेना है सर।
हाँ। हम्म हम्म।
तो सर ना थी वो सर उसमें लिखेंगे कैसे क्या सर वन यूनिट इक्वल टू इतना सेंटीमीटर?
अच्छा, ये मतलब बॉक्स में, बॉक्स में बनाओ, ग्राफ पेपर पे बनाओगे तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ग्राफ पेपर पे बनाओगे, हाँ कॉपी में बनाइए।
सर हम कॉपी में सर बनाएँगे ना।
देखिए कॉपी में क्या कीजिए, एक लाइन खुद से ड्रॉ कर लोगे, एक लेट से एक लाइन लिया हमने, ड्रॉ कर लिया, ठीक है।
Yes sir यस सर
आप क्या करेंगे, अपने जो डिवाइडर को फिक्स करेंगे, उसका लेंथ फिक्स कर लेंगे, कितना भी, एक यूनिट दो यूनिट, आप चाहे तो स्केल में एक एक यूनिट एक एक सेंटीमीटर मान के चलिए तो उसे एक सेंटीमीटर मान जाएगा, लेकिन ऐसा मत कीजिए। आप क्या कीजिए, कोई भी एक लेंथ, हाँ ऐसा ना कि जिसका ड्रॉ करना इजी हो, यानी कि अगर ये लेंथ बहुत छोटा हो जाएगा ना तो प्रकार मत उतना अच्छा फिगर आ नहीं पाता है, राइट।
थोड़ा बड़ा यूनिट.
तो क्या कर लोगे, इसका लेंथ फिक्स कर लोगे, एक छोटा सा, मतलब ज्यादा बड़ा भी नहीं और ज्यादा छोटा भी नहीं, और ओरिजिन लेकर लाइन आपने बनाया, लाइन पर कहीं पर भी आप क्या कर लीजिए, ओरिजिन पहले मार्क कर लीजिए, ओरिजिन से लेकर एक यूनिट कट कीजिए, फिर एक पर जाकर फिर आगे कट कीजिए, फिर दो पर जाकर फिर आगे कट कर दीजिए, ऐसा कर सकते हो।
Yes sir. Yes sir समझ गए sir.
आप क्या कर दीजिए, इस, इसकी वैल्यू रूट आपने बेस कितना कितना लिया है, वन वन यूनिट लिया हुआ है, तो आप क्या कर लोगे, जीरो के बाद वन पर चले जाइए, वन पर चले जाइए और उतने ही लेंथ को, अब अपने आर को हिलाएँगे नहीं, जैसा ही आपने क्या कर दिया, जो लेंथ काटना शुरू कर दिया, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपका डिवाइडर का लेंथ जो है अब वो इधर उधर नहीं होना चाहिए। बात आया समझ में? इधर उधर जैसे ही होगा आपका यूनिट गड़बड़ा जाएगा।
ओके सर.
फिर आप वन यूनिट पर ले जाके नब्बे डिग्री का एंगल बनाइए। नब्बे डिग्री का एंगल बनाने के लिए जनरली लोग क्या करते हैं, इस तरह से ऐसे करके एक वर्टिकल लाइन ही ड्रॉ कर दीजिए, ज्यादा उसमें नब्बे यानी पैंतालीस पैंतालीस बना के मतलब साठ, एक सौ बीस और उसका बीस वो करके उसका जो मतलब एक सौ बीस और नब्बे का क्या करते हैं, डिवाइडर मतलब Bisect करते हैं, तो वो आपको काम नहीं करना।
Yes sir.
आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, उतना लेंथ लेके इस तरह से ऊपर वर्टिकली कट कर रहे हैं और अपने स्केल को इस तरह से ध्यान दीजिए कि स्केल वर्टिकल हो और उस तरह से इस तरह गुजार देंगे। बात है समझ में? तो 90 डिग्री बन गया, ठीक है।
Yes sir.
अब जहाँ पर इस देखिए आपने क्या किया होगा, एक आर्क ड्रॉ किया होगा और जैसे स्केल से आप ड्रॉ करोगे ना तो एक कटिंग पॉइंट मिलेगा इस तरह का, एक आपने ऐसा मिलेगा, एक ऐसा मिलेगा और एक ऐसा मिलेगा, मिलेगा ना।
Yes sir.
जैसे ही आप ऊपर ड्रॉ करोगे तो एक आर्क से ड्रॉ करोगे तो ऐसा मिलेगा, और फिर जैसे स्केल से 90 डिग्री खींचोगे इस तरह से ये वाला पॉइंट एक मिलेगा आपको, इंटरसेक्शन मिलेगा। उस इंटरसेक्शन पॉइंट को ओरिजिन के साथ क्या कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए। बात है समझ में? अब ज्वाइन करने के बाद अब, अब आपको डिवाइडर को हला, मतलब छेड़ना है, ठीक है।
Yes sir.
अब आपको डिवाइडर पे लेंथ को छेड़ अब सकते हो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, डिवाइडर को जो एक नोकीला वाला पॉइंट होता है ना उसको ओ पर फिक्स कर दोगे, नोकीला वाला पॉइंट को ओ पर फिक्स करोगे, और जिस साइड में पेंसिल आप लेते हो उसको इस तरह से स्ट्रेट मतलब स्ट्रेच कीजिए, क्योंकि ऑब्वियसली आपने 1 यूनिट का लेंथ लिया हुआ है ना, तो अब आपको लेंथ बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि रूट अंडर टू की वैल्यू 1 से ज्यादा होगी।
और ए, और एक पी पर।
तो आप अपने डिवाइडर को इस तरह से स्ट्रेच कीजिए कि उसका दूसरा सिरा जाकर पी पर फिक्स हो जाए, ठीक है। तो अब आपको एक फिक्स लेंथ मिल गया, मिल गया ना।
Yes sir.
अब आपको उसी ओ को वैसे ही करके थोड़ा सा राउंड घुमा देना है, हाँ होगा, ठीक है। उसी को आगे ऐसे स्ट्रेच कर देना है, राइट। तो जैसे ही आगे मतलब सर्कुलर आर्क ड्रॉ कर देना है, जैसे ही आर्क ड्रॉ करोगे आके अपने नंबर लाइन को कहा कहीं पर हिट करेगा ना, and that hitting point is the required root under 2 for, um, required root under 2 representation on the number line, right.
Yes sir.
किसी को कोई doubt?
Okay okay sir. No sir.
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम अपने बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। बैकग्राउंड इस तरह का नहीं, ये वाला ले लेते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब एक बार और लेते हैं हम, क्योंकि मैं चाहता हूं कि रूट अंडर थ्री भी मैं बनाऊं। अब रूट अंडर थ्री कैसे मिलेगा ये भी मुझे समझना होगा। तो रूट अंडर थ्री मुझे ये ऐसे मिलता है, 1 का स्क्वायर कर लें प्लस रूट अंडर टू का स्क्वायर कर लें, तभी ना मिलेगा, क्योंकि रूट अंडर टू का स्क्वायर टू होगा, टू प्लस वन थ्री मिल जाएगा। तो रूट अंडर थ्री जो है वो मुझे 1 प्लस रूट अंडर टू के स्क्वायर करने से मिल जाएगा। यानी कि अगर मैं बेस को रूट अंडर टू मान लूं और उस पर मैं एक यूनिट का परपेंडिकुलर लेंथ ले लूं तो भी मेरा काम हो जाएगा क्या? हो जाएगा ना।
Yes sir.
तो देखिए अब मैं एक ही पर आपको सिखाता हूं, क्योंकि रूट अंडर थ्री आपको निकालना है ना तो पहले रूट अंडर टू ड्रॉ करना पड़ेगा, रूट अंडर फाइव निकालना है तो पहले root under, uh, two, uh, four draw करना पड़ेगा।
Yes sir.
बात है समझ में? रूट अंडर फोर की वैल्यू टू हो गया ऑफकोर्स। तो देखिए आपको क्या करना पड़ेगा, लेट्स एक ही पर मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पर मुझे कहीं पर एक यूनिट का लेंथ मिला, ये मुझे, ये ओरिजिन हो गया, ये वन यूनिट, ये टू यूनिट। तो मैंने आपको बताया कि इसको आप जीरो मानिए, इसको आपने वन मानना है, इसको आपने टू मानना है, ठीक है। यहाँ पर भी मैं अंदाज से एक यूनिट का लेंथ ले ले रहा हूँ, I think इतना दिख रहा है मुझे, तो मैंने ये वर्टिकल लेंथ ले लिया है, ये भी मुझे वन यूनिट का लेंथ मिल गया, ये भी कितना मिल गया, वन यूनिट का लेंथ। तो मैंने आपको बताया कि अब आपको इसको ज्वाइन कर देना है, इस ओ से इस पॉइंट को ज्वाइन कर देना है, इसका मान मान लेते हैं कि पी हुआ, तो आपको इसको ज्वाइन करना है। इसको ज्वाइन करने के बाद यही लेंथ आपको रूट अंडर टू मिल गया, यही लेंथ आपको रूट अंडर टू मिल गया, ठीक है। और आप क्या करते हो कि इस यहाँ पे सर्कुलर आर्क लेते हो तो ये जाकर कहीं पर इंटरसेक्ट करता है, और इसका नाम आप ए वन रख लीजिए अभी के लिए, इसका नाम ए वन रख लीजिए। तो आप बोलते हो ओ ए वन का जो लेंथ हुआ है यही रूट अंडर टू मिला है, रूट अंडर टू मिला है। अब मैं रूट अंडर थ्री लेना चाहता हूँ, रूट अंडर थ्री लूंगा मैं तो मैं बोलूंगा कि रूट अंडर टू तो मुझे देखिए पहले ही मिला हुआ है, ये जो इंक्लाइंड लाइन है ना वो ऑलरेडी रूट अंडर टू है। अब इस पर मैं एक यूनिट जितना लेंथ आपको क्या करना आपने लिया हुआ है, जीरो से एक के बीच का लेंथ आप मेजर कर लीजिए अपने डिवाइडर को। डिवाइडर को लेंथ कैसे मेजर करते हैं, तो एक सिरा जीरो पर ले जाएंगे, दूसरे जीरो को इस तरह से एडजस्ट करेंगे कि वो जाकर वन पर आ जाए, तो वन यूनिट का लेंथ यहाँ से ले लेंगे। उस वन यूनिट के लेंथ को लेकर फिर आप इस पर नब्बे डिग्री का एंगल बना दीजिए, नब्बे डिग्री का एंगल बना दीजिए, ठीक है। ये जो मेरा लेंथ मिला है ये वन यूनिट का लेंथ अगेन मिला है, वन यूनिट का लेंथ मिला है। और आप देखोगे ना कि इसको अब आप ज्वाइन कर दोगे, किसको, इसको अगर आप फिर ज्वाइन कर देते हो इस सिरे को किसके साथ, इस सिरे को फिर क्या कर लेते हो आप, ले लेते हो जीरो के साथ मिला देते हो, तो ये आपको फिर से क्या मिल जाता है, <clears throat> ये लेंथ आपको रूट अंडर थ्री मिल जाता है। बात आया समझ में क्या, ये रूट अंडर थ्री मिल जाएगा। अब ये रूट अंडर थ्री को नंबर लाइन पे प्रोजेक्ट करना है मुझे, नंबर लाइन पे कैसे करेंगे प्रोजेक्ट भाई,
आर्क ड्रॉ कर देंगे।
तो आर्क ड्रॉ करेंगे, ये जीरो एक, एक पॉइंट जीरो पर फिक्स करेंगे, ये, ये पी वन, इसका नाम पी वन रख लीजिए, तो ये वाला पी टू हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, पी टू हो जाएगा, ठीक है। अब जी एक सिरा जीरो पर ले जाइए, दूसरा सिरा पी टू पर ले जाइए, लेंथ को फिक्स कीजिए और एक आर्क घुमाइए, एक आर्क घुमाइए। ये आर्क आकर नंबर लाइन को A2 पर लेफ़्ट से कट कर रहा है, A2 पर कट कर रहा है। तब बोलोगे कि A2 की वैल्यू जो होगी मेरे पास वो कितना हो जाएगा, रूट अंडर थ्री हो जाएगा। तो बात आया समझ में किस तरह से ड्रॉ कर रहे हैं लेंथ्स को, ठीक है।
Yes sir.
तो आपने देखा कि अगर मुझे रूट अंडर थ्री ड्रॉ करना था तो मुझे रूट अंडर टू को पहले ड्रॉ करना पड़ा, तभी तभी मुझे मिला। उसी तरह अगर मुझे रूट अंडर फाइव ड्रॉ करना पड़ेगा तो क्या करेंगे हम, तो पहले रूट अंडर फोर,
नीचे से टू यूनिट ले लेंगे, ऊपर से
Two draw करके।
तो रूट अंडर फोर कैसे करेंगे?
one unit.
रूट अंडर फोर तो टू यूनिट का लेंथ हो गया गाइस,
यस
Yes sir.
हो गया ना। रूट अंडर फोर का मतलब तो टू होता है, तो हमने क्या कर लिया, टू यूनिट का बेस ले लिया और इस पर परपेंडिकुलर ले लिया एक यूनिट का।
Yes sir.
या हम चाहे ना तो इस पर भी कर सकते हैं, इस पर भी कर सकते हैं। ये तो रूट अंडर टू, ये थ्री मिल गया ना, यहाँ पे रूट अंडर टू लेना पड़ेगा, नहीं लेते हैं हम, इधर से ही ले लेते हैं। यहाँ मैं यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस ले लेता हूँ, यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस मुझे रूट अंडर टू मिल गया। इस पर एक यूनिट का परपेंडिकुलर ले लेता हूं मैं, एक यूनिट का परपेंडिकुलर रेड कलर से ले लेते हैं, एक यूनिट का परपेंडिकुलर ले लिया। अब इस परपेंडिकुलर को किससे ज्वाइन करेंगे बताओ तो,
सर जीरो से।
जीरो से, जीरो से ज्वाइन कर लेते हैं।
जीरो से सर।
तो इसको मैं जीरो से ज्वाइन कर रहा हूँ, किस कलर से कर लो, इस कलर से कर लेता हूँ, या इसको दूसरे कलर से कर लेता हूँ, let's say blue से।
सर येलो से कर लीजिए।
नहीं, येलो जब हम ये बनाएंगे ना, ये अपने आप किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये अपने आप कन्वर्ट हो जाता है व्हाइट में, व्हाइट में कन्वर्ट हो जाए तो ब्लू एकदम दिखेगा, इनविजिबल नहीं होगा, ठीक है। तो जीरो से ये वन यूनिट का लेंथ लिया था हमने, वन यूनिट का लेंथ लिया, तो ये मुझे मिल गया कि अब ये जो लेंथ मिला मुझे, जो ब्लू वाला लाइन है इसका लेंथ मुझे कितना मिल गया, root under five, root under five. लेकिन अब ये root under five number line पर नहीं आया है, नंबर लाइन पर नहीं आया है। तो नंबर लाइन पर कैसे आएगा, जब इसको इस सर्कुलर आर्क को आगे मैं प्रोजेक्ट करूंगा, सर्कुलर आर्क को मैं आगे प्रोजेक्ट करूंगा तो यहाँ पर ये कहीं पर ए थ्री पर मान लीजिए कट कर रहा है, तो हम बोलेंगे कि ए थ्री, ओ ए थ्री का जो लेंथ होगा वो रूट अंडर फाइव मिलेगा। बात आया समझ में क्या, कैसे कर रहे हैं हम, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
ये और करके दिखाना पड़ेगा नहीं ना।
No sir.
अब ये रूट अंडर फाइव है, इस पर वन यूनिट का लेंथ लेके फिर उस सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे, will get root under six. तो हम यहां से एक बात लिख सकते हैं, to represent, to represent root under n Root under n, root under n, n is any natural number, n कोई नेचुरल नंबर होगा, लेट से वन टू वन तो है ही नहीं, मतलब वन नहीं लेंगे, टू से, क्योंकि वन को तो बहुत इजीली ड्रॉ कर लेंगे। Two three four five six seven eight लेना चाहते हैं तो या हाँ हाँ बोलो,
सर सर रूट अंडर एन को रिप्रेजेंट करिए ना।
रूट अंडर एन, ये तो रूट अंडर एन ही था ना, एक बार एन की वैल्यू वन लेंगे तो रूट, हाँ
सर, सर एक सर होता है रूट अंडर एक्स को बोलता है सर ज्योमेट्रिकली रिप्रेजेंट करना, वो वाला।
अच्छा, उसके लिए अलग अलग मेथड्स हैं, थोड़ा सा वेट करेंगे।
वो अलग मेथड से होता है। यस सर।
वो आप ये वाला बोल रहे हो कि रूट अंडर जैसे 5.3
ओके सर।
सर वो
लिया,
जिसमें सर यस सर।
एक्स्ट्रा वन यूनिट लेके सर करते हैं ना।
हाँ तो अभी हम उ-, उसके लिए भी अलग से फॉलो करेंगे, थोड़ा सा वेट करो, ठीक है। ये अभी सिर्फ और सिर्फ रूट अंडर में n, n is any natural number, n क्या होगा, नेचुरल नंबर होगा। To represent root under n on the number line, on the number line, on the number line क्या करेंगे नंबर, क्योंकि अभी तक ये क्वेश्चन बनाने के लायक हमने आपको नहीं पढ़ाया था, ठीक है, सिर्फ डेफिनेशन रखा था, तो आज के क्लास के बाद मैं आपको क्वेश्चन दे दूँगा, तब हम लोग देखते रहेंगे। To represent, uh, square root, sorry square root बोल रहा हूँ, हाँ, square root of n on the number line, we need to, we need to, we need to represent, uh, we need to locate, locate root under n minus 1 early, earlier, ठीक है। यानी कि रूट अंडर एन को अगर आपको रिप्रेजेंट करना है तो आपको क्या करना होगा, उसके पहले, उसके पहले ही आपको रूट अंडर एन को पहले एन माइनस वन को लोकेट करना होगा, देन आप क्या कर पाओगे, इस प्रोसेस को फॉलो कर पाओगे, ठीक है। तो इस नंबर लाइन में किसी को कोई डाउट अब नहीं होना चाहिए, कोई भी डाउट है just ask your doubt, otherwise we move for the next, ठीक है। कोई डाउट नहीं है, आगे बढ़े।
नो सर, कोई डाउट नहीं। Yes sir.
चलिए अब हम लोग देखते हैं, क्या देखेंगे, लेट्स से, हाँ, decimal expansion of real number,
Sir एक और मेथड है ना।
कौन सा, इसका, इसका रूट अंडर एक्स वाला है, मतलब अंदर, मतलब वो नेचुरल नंबर नहीं रहेगा, नेचुरल नंबर के लिए यही पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है।
वही सर वो वन यूनिट वाला। और सर वो सक्सेसिव मैग्निफिकेशन वाला।
कौन सा जानते हो बताओ?
सर पहले नंबर लाइन पे रिप्रेजेंटेशन बता दीजिए।
सक्सेसिव मैग्निफिकेशन ना, ये, ये इरेशनल नंबर्स के लिए नहीं अप्लाई करते हैं। अच्छा वो बताना पड़ेगा, उस, ये उसमें बता देंगे हम। रूट अंडर जैसे 5.3 है, 6.7 है, सक्सेसिव मैग्निफिकेशन वहाँ पर यूज करते हैं।
यस
लेट से मुझे एक बार थोड़ा सा हिंट कर देते हैं, 1.63 बनाना है तो मैं क्या करूँगा, कि पहले एक ज़ीरो लिया, एक लिया, दो लिया, ठीक है? और मैं 1.63 जानता हूँ कि ये वन से टू के बीच में लाई करेगा। तो पहले मैं वन से टू को दस सेगमेंट में डिवाइड कर दूँगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस मतलब दस सेक्शन में। और ये छठा सेक्शन जो होगा, वो हाँ वन पॉइंट सिक्स को रिप्रेजेंट कर रहा होगा, राइट?
ये वाला तो सर आप था।
लेकिन अभी भी मुझे 1.63 नहीं मिला है तो मैं जानता हूँ कि 1.63 जो होगा 1.63 वो 1.60 और 1.70 के बीच में आ रहा होगा। ये आ रहा होगा ना?
सर मतलब इस सर मतलब इस मेथड से इरेशनल नंबर को मतलब लोकेट नहीं कर सकते हैं।
हाँ बोलो। नहीं नहीं, इस मेथड से आप इरेशनल नंबर को लोकेट नहीं कर पाओगे। Because उस, ये पूछ सकते हो कि क्यों नहीं कर पाएँगे? ठीक है? तो ऐसा इसलिए गाइस क्योंकि ये इरेशनल नंबर जो है वो इनफाइनाइटली कितने डेसिमल तक है आप ये सोच ही नहीं पाओगे। ये डेसिमल वन पॉइंट या टू पॉइंट समथिंग पॉइंट कुछ कुछ नंबर आपको मिलते जाएँगे और इतनी बार मिलेंगे कि आप उसका कोई ठोर ठिकाना नहीं होगा। बात है समझ में? तो अगर आपको मिल नहीं पाएगा तो मैग्निफिकेशन कित, आप कितने टाइम तक करते जाओगे? देखो अभी तक यहाँ पर एक भी मैग्निफिकेशन नहीं हुआ। अब देखो यहाँ पे बोलोगे कि 1.64 जो होगा वो 1.60 और 1. तो 1.6 यहाँ पर कहीं मिल रहा होगा। देखो छठा यूनिट जो होगा 1.6 को शो कर रहा होगा। तब हम उसको मैग्नीफाई करते हैं। इस 1.66 को और 1.7 को मैं अब बड़ा देखने की कोशिश करता हूँ। बड़ा देखता हूँ तो अब मुझे 1.67 कुछ यहाँ मिलेगा। देखिए 1.67 6 यहाँ मिला और 1.7 यहाँ मिला। अब फिर मैं इसको फर्दर 10 यूनिट्स में डिवाइड करता हूँ, ठीक है? तो तीसरा वाला जो पॉइंट होता है अब वो मुझे 1.63 मिल जाता है। बात है समझ में?
यस सर समझ गए मेथड।
हाँ डबल मैग्निफिकेशन। अब यहाँ पे 1.1.632 करना होता तो फिर एक बार और मैग्नीफाई करना पड़ेगा, फिर एक बार एक और डिजिट लेंगे तो एक बार और मैग्नीफाई करना पड़ेगा, एक बार और डिजिट लेंगे, एक बार और मैग्नीफाई करते रहेगा।
सर हमको
लेकिन इरेशनल नंबर के साथ ये दिक्कत है ना कि वो पॉइंट के बाद कितने डिजिट तक जाएगा, यानी कि वो कहीं भी, भी पॉइंट खत्म ही नहीं होगा, तो फर्दर मैग्निफिकेशन होते जाएगा होते जाएगा। एक समय बाद लेंस भी कहेगा अब कितना करोगे भाई, अब तो छोड़ दो हमको, ठीक है? तो दया की भीख मांगने लगेगा आपसे वो, तो अब छोड़ देना ही भला ही रहेगा। बात आया समझ में? तो we can not we can not locate any irrational number with the help of magnification of numbers, right?
yes sir समझ
तो डेसिमल एक्सपांशन ऑफ वो वाला देखेंगे अभी हम लोग, डेसिमल एक्सपांशन ऑफ Real number, real number, real number का डेसिमल एक्सपांशन देख लीजिए, ठीक है, decimal expansion of real number. तो सबसे पहले रियल नंबर में मैं नेचुरल नंबर को ले लेता हूँ। रियल नंबर में पहले नेचुरल नंबर को ले लेता हूँ। लेट से मैं तीन नंबर ले रहा हूं आपके सामने। पहला, पहला लेट से मैंने लिया ट्वेंटी, या ट्वेंटी ले लें, टेन ले लेते हैं, टेन बाई थ्री ले लेते हैं, टेन बाई थ्री, ठीक है, एट बाई सेवन ले लेते हैं। उसके बाद आ, कितना ले लें, थ्री बाई एट ले लेते हैं, ठीक है। ये तीन नंबर लिया हमने, सभी का डेसिमल एक्सपेंशन करके देखिए तो कितना आ रहा है। अलग अलग एक्सपेंशन करेंगे, बाकायदे लॉन्ग डिवीजन मेथड फॉलो करेंगे। तीन को मैं डिवाइड कर रहा हूं टेन से, तो तीन को उल्टा मैं बोल दिया मैंने, टेन को डिवाइड कर रहा हूं मैं तीन से, ठीक है।
सर थ्री पॉइंट थ्री थ्री आते जाएगा।
तो देखिए ये थ्री टाइम्स में जाएगा नाइन, वन बचेगा, वन बचेगा तो मैं यहाँ पे पॉइंट लगाता हूँ, जीरो रखूंगा, फिर थ्री टाइम्स में जाएगा तो ये नाइन हो जाएगा, फिर ये मुझे वन मिलेगा, फिर मैं यहाँ पर तीन रखूंगा क्योंकि यहाँ पे जीरो आ जाता है तो बार बार ये नौ चलते जाएगा, फिर वन बचेगा, फिर ये जीरो आएगा, फिर ये थ्री आएगा। तो आपको ये डेसिमल एक्सपेंशन देखिए किस तरह से मिल रहा है, ये बार बार वन मिलते जाएगा, राइट सर, रिपीटेड आएगा, वेल डन, यही मुझे दिखाना भी था। तो ये इस तरह से मुझे मिलेगा three point three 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 three.
So on.
ध्यान दीजिए तीन ही डॉट डैश लेते हैं ना, तो तीन ही डैश लेते हैं, ठीक है। तीन डैश का मतलब कि इस तरह का टर्म इनफाइनाइटली मैनी टाइम्स चल रहा होगा। एट को मैं सेवन से डिवाइड करूंगा, एट को सेवन से डिवाइड करूंगा, इसका बताइए सभी लोग तो कितना आ रहा है। एट को मैं कितने से डिवाइड करूंगा, सेवन से। करके दिखाइए सभी लोग।
Sir 1.1 something.
Something नहीं, वही समथिंग तो चाहिए, समथिंग समथिंग
सर एक रिपीटिव सर रिपीटिटिव ब्लॉक आएगा सर इसमें।
बहुत अच्छे है, वही तो चाहिए मुझे। क्या रिपीटेड, रिपीटेड ब्लॉक आएगा वो भी मुझे ऑब्जर्व करना है। So everyone,
Sir one point one four two eight five.
हाँ hmm,
Yes sir. Sir इसी को बार बार रिपीट हो रहा है।
तो देखिए मैं करके दिखाऊंगा, मुझे करना पड़ेगा यहाँ पे क्योंकि मुझे वो चीज लिखना है।
Yes sir.
यहाँ से मैं कुछ ऑब्जर्वेशंस भी करूंगा। सो देखिए वन टाइम्स में जाएगा ये तो सेवन हो जाएगा, वन आएगा, पॉइंट पॉइंट तो मैंने पहले ही लगा लिया हुआ है, तो एक जीरो आ जाएगा, जीरो आएगा तो फिर ये वन टाइम में जाएगा, राइट। सेवन हो गया, यहाँ पे मुझे रिमाइंडर थ्री मिलेगा, फिर ये ज़ीरो आ जाएगा, ये चार बार में जाएगा ना, चार बार में गया तो सच्चों का अट्ठाईस, दो मिलेगा, फिर ज़ीरो आएगा, सात दूनी चौदह चौदह, छः बचेगा, फिर मैं ज़ीरो लगाऊँगा, सात आठ छप्पन, ठीक है, छप्पन, आपको मिलेगा चार, फिर ज़ीरो लगाएँगे, सात पाँच पैंतीस पैंतीस, फिर आएगा कितना आएगा, पाँच आएगा, पाँच, फिर आप इसमें ज़ीरो लगाओगे तो कितना मिलेगा, सात सात उनचास, फोर्टी नाइन, फिर आपको वन मिलेगा, ठीक है, फिर आप यहाँ पे ज़ीरो लगाओगे, फिर सात एक बार में जाएगा, सात बच सात एक बार में जाएगा, फिर तीन बचेगा, तो तो ये देख रहे हो कहाँ से कहाँ, यहाँ पे वन आया ना, तो अब इसके बाद फिर फोर आ जाएगा, अब मैं लिख सकता हूँ, फिर टू आ जाएगा आपको, फिर आपको एट आ जाएगा, फिर आपको कितना आएगा, फाइव आएगा, फाइव आएगा, फिर सेवन आएगा, राइट, एंड फिर उसके बाद वन आने लगेगा।
सर आप रिपीट ही होगा।
तो आपको ये जो इतना इसमें नंबर मिला, इसका इसकी वैल्यू मैं लिख देता हूँ कि एट बाई सेवन की यहाँ पर जो वैल्यू मुझे मिलेगी, एट बाई सेवन की, वो मुझे कुछ ऐसा मिलेगा, देखिए कितना मिलेगा, one point one four two eight five seven, ये है ना, दो चार छः। उसके बाद फिर मुझे मिलेगा one four two eight five seven, और यहाँ पे डैश डैश लगा दीजिए क्योंकि इसी तरह का ब्लॉक जो है मुझे आगे मिलते जाएगा। बात आया समझ में सभी को? ठीक है, हाँ।
यस सर.
अब दूसरा एक और कौन सा नंबर बचा है, three by eight I think लिया है क्या मैंने, हाँ थ्री बाई एट लिया हुआ, राइट।
यस सर.
तो थ्री बाई एट का डेसिमल एक्सपेंशन कीजिए, थ्री बाई एट,
तो टर्मिनेट कर जाएगा। Zero point three seven five.
Good. तो ये जीरो टाइम्स में पहले जाएगा, तो पॉइंट लगा दूँगा मैं, तो जीरो यहाँ पे आ जाएगा, कितना हो जाएगा, आठ तिया चौबीस, चौबीस, छः बचेगा, फिर मैं जीरो लगा दूँगा, सात आठ छप्पन, सेवन टाइम्स में छप्पन हो जाएगा, फिर ये चार बचेगा, जीरो लगाऊँगा तो आठ पचे चालीस, ठीक है। तो दो तरीके से। तो आपने यहाँ पे ऑब्जर्वेशंस क्या क्या किए वो देख लेते हैं। ऑब्जर्वेशंस, ऑब्जर्वेशंस आपने क्या क्या किए वो देख लेते हैं। तो let's say observations, ठीक है, ऑब्जर्वेशन क्या क्या मिला आपको वो देख लीजिए। तो पहला ऑब्जर्वेशन ये होगा, फर्स्ट ऑब्जर्वेशन, कि अगर आप किसी, अभी हमने रेशनल नंबर को सिंपली डिवाइड किया है, सबसे पहले रेशनल नंबर को देखिए, रियल नंबर का मैंने डेसिमल एक्सपेंशन लिखा है, लेकिन मैंने पहले रेशनल नंबर का किया है, बाद में इरेशनल नंबर का भी कर लेंगे, ठीक है। तो आपने देखा कि जब मैं रेशनल नंबर का एक्सपांशन कर रहा हूं तो दो तरीके का रिमाइंडर मुझे मिल रहा है, या तो रिमाइंडर जो है आफ्टर सर्टेन स्टेज वो टर्मिनेट हो जा रहा है, ठीक है। तो ऑब्जर्वेशन कि पहला, remainder is zero, remainder is, या रिमाइंडर बिकम्स जीरो लिख देते हैं, remainder becomes zero, becomes zero after, after a certain, after a certain stage, after a certain stage, stage, ठीक है। यानी कि कुछ समय के बाद आपका रिमाइंडर जो हो रहा है वो जीरो हो जा रहा है, और, और the remainder is, the remainder is, और the remainder is, is non terminating या, आ, non terminating, non terminating, non terminating का मतलब कि टर्मिनेट नहीं होता है, खत्म नहीं होता है, नॉन टर्मिनेटिंग, ठीक है। या the remainder goes for, uh, infinitely many times, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग। अब मैं ये कहूंगा कि मुझे रिमाइंडर नॉन टर्मिनेटिंग मिला है, तो आप यहाँ पे और, और कुछ ऑब्जर्व, ऑब्जर्वेशंस कर सकते हैं। आप देख रहे हो कि आपका जो रिमाइंडर है उस सर्टेन स्ट्रिंग, ये देखिए यहाँ पे स्ट्रिंग बोलते हैं इसको, देखिए एक से लेकर सेवन तक का जो मुझे यहाँ पे वैल्यू मिला है वो सेम मिला है, and the same block is again repeated to second times, and this process is, is infinitely many times, proceeds infinitely many times. इस तरह का जो स्टेप होगा वो इनफाइनाइटली मेनी टाइम्स क्या करेगा, वो रिपीट होते रहेगा, ये प्रोसेस पूरा रिपीट होगा। बात है समझ में? तो आपको यहाँ पे जो नंबर्स रिपीट हुए हैं इसको बोलते हैं रिपीटिंग ब्लॉक, ठीक है। जैसे, अ, जैसे आपने लिखा है one point three, one by three, one by three को आप zero point three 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 इस तरह का ये इनफाइनाइटली मेनी टाइम्स जाएगा। उसी तरह आपने कितना आ, कितने को एट बाई हाँ एट बाई सेवन को लिखा है, एट बाई सेवन को लिखा है, तो यहाँ पर आपको मिला है one point one four one four two eight two eight
Sir five seven.
five seven five seven, ठीक है। एंड दूसरे कलर, दूसरे ब्लॉक को मैं दूसरे कलर से लिख देता हूँ, one point two eight five seven, right. तो आपने देखा कि यहाँ पर ये वाला जो ब्लॉक है, ये जो नम स्ट्रिंग है, इसको बोलते हैं स्ट्रिंग, रिपीटिंग स्ट्रिंग। ये जो है ये रिपीटिंग स्ट्रिंग आपको इनफाइनाइटली मेनी टाइम्स मिलते जा रहा है। उसी तरह मैं देख रहा हूं कि यहां पर ये वाला, ये ये तीन तीन का एक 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 लेंथ का, एक एक लेंथ का स्ट्रिंग जो है वो इनफाइनाइटली मेनी टाइम्स चलते जा रहा है। तो मैं कह सकता हूं here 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 in both the divisions, in both the uh, both the divisions divisions, ठीक है, a string of length one, a string, a repeating string लिखते हैं, a repeating block, a block string, a block string. String का मतलब क्या होता है? हम्म,
सर रस्सी टाइप का।
हाँ, धागा होता है। स्ट्रिंग का मतलब धागा ही होता है। A block string of length one, of length one and length, देखो तो दूसरे में, दूसरे में लेंथ कितना है, तो देखिए दूसरे वाले में कितना, जो ब्लॉक का स्ट्रिंग है वो कितने लेंथ का है, एक दो तीन चार पांच छह, छह डिजिट का लेंथ है, ठीक है।
yes.
तो दूसरा and length six repeated repeated for ever, repeated for ever, हमेशा के लिए वो जो है रिपीट होते रहेगा, ठीक है। अब देखिए रिप्रेजेंटेशन में हम लोग इस रिपीटेड ब्लॉक को लिखते कैसे हैं, तो अगर मुझे कहीं पर वन बाई थ्री मिले और वो कहीं पर zero point three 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 इस तरह से लिखा रहे, तो रिपीटेड ब्लॉक को मैं क्या करता हूं, जहां तक ब्लॉक रिपीट होता है ना वहां पे जीरो पॉइंट इस थ्री के ऊपर मैं जीरो पॉइंट थ्री के ऊपर मैं बार लगा देता हूं, थ्री के ऊपर क्या लगा देता हूं, बार लगा देता हूं।
Recurring
उसी तरह मुझे यहां पर, यहां पर eight by seven, eight by seven जो मुझे मिला है, एट बाई सेवन, इसको मैं लिख रहा हूं कि one point four one four two eight five seven ऐसा मिल रहा है। फिर one four two eight five seven, ये ब्लॉक बार बार मिलते जा रहा है। तो मैं क्या करूंगा कि इसको इस फॉर्म में लिखते हैं, इसको बार पढ़ते हैं, one point one four two eight five seven, इसके ऊपर मैं क्या कर देता हूं, बार लगा देता हूं, ठीक है। इसका मतलब ये वाला जो ब्लॉक है वो बार बार रिपीट हो रहा है। तो ये रिप्रेजेंटेशन समझ में आया, ये Repetition समझ में आया।
Yes sir.
अब दूसरा ऑब्जर्वेशन, ये दूसरा ऑब्जर्वेशन, दूसरा ऑब्जर्वेशन कि जो रिपीटिंग ब्लॉक का जो लेंथ होगा वो डिवाइजर से हमेशा छोटा होगा। देखिए यहाँ पे पहले में यहाँ पर रिपीटिंग ब्लॉक का लेंथ कितना है, छह, ये सिक्स लेंथ का है क्या? देखिए यहाँ पे छह डिजिट रिपीट हो रहे हैं, हो रहा है ना, एक दो तीन चार पांच छह, और ये तब मिला है जब मैंने इसको सेवन से डिवाइड किया है। तो जो ब्लॉक का जो लेंथ है वो हमेशा क्या होगा, और यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर एक सिंगल, यहाँ पे वन लेंथ का डिजिट जो है वो रिपीट कर रहा है, और इसको मैंने डिवाइड कितने से किया है, तीन से। तो बोलेंगे हम यहाँ पे कि the number of, the number of या the length of the repeating string, the length of the repeating string, repeating string, the length of the repeating string is always, is always less than, is always less than, than the divisor.
less than N.
डिवाइजर और you can say denominator also, ठीक है, डिनोमिनेटर भी आप बोल सकते हो, क्योंकि मैं डिवाइजर ले रहा हूं, क्योंकि मैंने डिवाइड करके आपको दिखाया है, इसलिए मैंने डिवाइजर के फॉर्म में ले लिया, ठीक है। तो ये दोनों बात ध्यान में रखेंगे।
सर आपका आवाज़ नहीं आ रहा है।
हम्म,
सर डिस्कनेक्ट हो जा रहा है सर वर्षा के कारण।
हाँ नहीं, अब डिस्कनेक्ट नहीं होगा। दिख रहा है? स्क्रीन नहीं दिख रहा होगा I think, wait,
sir दिख रहा है
दिख रहा है सर।
स्क्रीन दिख रहा है?
यस सर।
चलिए ठीक है, यहाँ पे लाइट तो कट गया तो रिकॉर्डिंग ऑफ करना, सॉरी ये तो ऑन करके नहीं रख सकते हैं, वीडियो ब्लैक आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि जहां पे ब्लॉक्स जो है रिपीटेड होंगे वहां पर मुझे रिमाइंडर कभी जीरो नहीं मिलेगा। तो पहले केस में रिमाइंडर जीरो मिल सकता है और दूसरे केस में जब रिमाइंडर जीरो नहीं मिलेगा तो आपके जो ब्लॉक्स होंगे वो रिपीटेडली इनफाइनाइटली क्या करेंगे, आगे की तरफ मूव करते जाएंगे, ठीक है। तो एक क्वेश्चन यहाँ पे कर लेते हैं, then हम लोग यहाँ पे कुछ कुछ लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पर कुछ कुछ ऑब्जर्वेशन करेंगे। जैसे मान लीजिए आपको शो करना है, शो करना है कि show that, show that 5.3149 is a rational number. कैसे आप शो करोगे?
सर क्योंकि ये चार डिजिट के बाद टर्मिनेट कर रहा है।
हाँ, तो अभी तो हमने आपको वो, वो वाला बताया नहीं है, अभी हमने आपको वो स्टेटमेंट नहीं लिख पाया है कि नॉन, मतलब ये आफ्टर सर्टेन स्टेजेस वो क्या कर जा रहा है, ये टर्मिनेट कर जा रहा है, तो वो रेशनल ही होगा।
तब तब तो सर इसको सिर्फ फ्रैक्शन में बदल देंगे ना।
हाँ, मैं पहले आपको करके दिखा रहा हूं कि आफ्टर सर्टेन स्टेजेस पे जो खत्म हो जा रहा है, ठीक है, टर्मिनेट हो जा रहा है, उसको मैं एग्जैक्टली चेंज करके दिखा सकता हूं। या अगर रिपीट भी हो रहा है और रिकरिंग रिपीट हो रहा है, नॉन टर्मिनेटिंग है और साथ ही साथ कुछ ब्लॉक्स जो है रिपीट हो रहे हैं, तो उसको भी मैं रेशनल नंबर के फॉर्म में दिखा दूंगा, तब मैं आपको स्टेटमेंट लिखवाऊंगा कि उस तरह का स्टेटमेंट जो डेसिमल एक्सपांशन होगा वो क्या होगा, रेशनल नंबर होता है। मैं पहले लिखवाऊंगा नहीं, ठीक है।
तो देखिए मैं क्या कहूँगा, सिंपली बोलूँगा कि ये five point, five point three one four nine इस तरह का नंबर है। तो मैं जानता हूँ डेसिमल वाले कॉन्सेप्ट से कि जितने डिजिट के बाद, जितने डिजिट के बाद मुझे पॉइंट रखा हुआ है, पॉइंट लगा हुआ है, उतना जीरोज मैं पुट कर देता हूँ डिनोमिनेटर में, ठीक है, with the unit of one, one unit के साथ। तो वन ले लिया हमने और दो तीन चार, चार डिजिट के बाद है तो चार जीरोज लगा दिया। And now this number is since, आप यहाँ पे लिख दोगे सिंस, कोई कुछ बोलना चाह रहा है नहीं, नाइन्थ में इरेशनल नंबर प्रूफ करने को नहीं पढ़ना है, ठीक है। और वो थोड़ा सा आप बोलोगे तो मैं बता भी दूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है,
सर बता दीजिएगा ना चैप्टर के एंड में, या फिर मतलब जब।
ठीक है, एक्स्ट्रा टाइम में ही बताएँगे, पहले इसको खत्म कर लेते हैं then बताएँगे। तो 5.3149 है, इतना लिखा हमें, तो is in the form of, in the form of, form of P by Q है, पी बाई क्यू के फॉर्म में है ना, देयरफॉर या Hence, hence it is a rational number, it is a rational number.
Yes sir. Yes sir.
Proof हो गया सिंपली, अ रेशनल नंबर।
सर ये भी ना लिखेंगे and Q is not equals to zero.
हाँ, तो यहाँ पे दिख ही रहा है पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा हुआ है, क्यू जीरो नहीं है, लिख देना, ठीक है।
और सर पी क्यू इंटीजर
क्या
और पी और क्यू सर इंटीजर है।
देखो पी बाई क्यू लिख रहे हो ना, जब वहाँ पे मैं पी बाई क्यू लिखता हूँ ना तो ये दोनों अननोन्स थे। जब मैं लिखता हूँ कि पी, थोड़ा सा ध्यान दीजिए, जब आपने पूछ ही दिया तो मैं बता दे रहा हूँ। मेरा जो, मेरा एक सिंपल सा लॉजिक है कि पी बाई क्यू के फॉर्म में हो, यानी कि रेशनल नंबर होने के लिए ऊपर न्यूमरेटर में भी कोई इंटीजर हो और डिनोमिनेटर में भी कोई इंटीजर हो, लेकिन डिनोमिनेटर वाला इंटीजर कोई जीरो नहीं होना चाहिए। यहाँ पर गाइस मुझे एग्जैक्टली दिख रहा है कि P और Q क्या क्या है। यहाँ पे मुझे फिर वो लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि जीरो, जब वैल्यू दिखता नहीं है ना तब मुझे वो सर्टेन कंडीशंस इंपोज करने पड़ते हैं, लिखने पड़ते हैं। लेकिन जब मैं जो, जब मुझे वैल्यू एग्जैक्टली दिख रही है कि P के जगह पे 53149 है और Q के जगह पे 10,000 है, तो मुझे अलग से लिखने की जरूरत नहीं है कि 10,000 की वैल्यू क्या कभी जीरो हो सकती है, या इसमें कोई डाउट है कि दोनों इंटीजर है कि नहीं। बात है समझ में? तो जहाँ पर नहीं लिखा हुआ रहता है ना सब, वहाँ पर मुझे ये लिखना पड़ता है, ये सब बात बार बार लिखना पड़ेगा कि P and Q integer होगा, Q not equal to zero होगा। बट ये ऑब्वियस है, यहाँ पे मेंशन किया हुआ है मैंने कि P के फॉर्म में ऊपर में कुछ है और नीचे भी 10,000 है, इसलिए ये P by Q के फॉर्म में है and this is the required condition. बताया समझ में? तो मैं, मुझे अलग से लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है।
अब चलिए मैं आपको बताता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर वन है। दूसरा क्वेश्चन पूछ दे, एक्सप्रेस, एक्सप्रेस, अभी आपने जीरो पॉइंट थ्री थ्री लिया, zero point three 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 in form of, in the form of P by Q, in the form of P by Q, इसको कैसे करोगे?
सर इसको x मान लेंगे sir, x equals to zero point three के बाद और सर टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे।
फिर सर हंड्रेड टेन से मल्टीप्लाई करके सर थ्री पॉइंट थ्री करके सर उसके बाद माइनस कर देंगे दोनों इक्वेशन को।
देखें, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। देखिए यहां पर इसको मैं ऊपर वाले मेथड के साथ तो नहीं कर सकता हूं, because ऊपर वाले में मुझे पता था कि एग्जैक्टली कितने डिजिट के बाद मुझे पॉइंट्स दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन यहां पर मैं ये फिक्स नहीं कर पाऊंगा कि कितने डिजिट के बाद पॉइंट लगा हुआ है। बात आया समझ में? सो ऊपर वाला मेथड नहीं अप्लाई होगा। तो अभी इसकी वैल्यू मैं नहीं जानता हूं, तो मैं लिख देता हूं कि लेट ये zero point three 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 equals to x है। बात आया समझ में? अब ध्यान दीजिए, जितने लेंथ का, जितने लेंथ का यहां पर आपको रिपीटिंग ब्लॉक होगा उतने ही जीरो वाले नंबर से मुझे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर एक, यहाँ पे कितने लेंथ का ब्लॉक है, एक लेंथ का ब्लॉक है ना, तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक जीरो लगा के और वन ले लेना पड़ेगा, यानी कि टेन से मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा दोनों तरफ। तो लिखेंगे on multiplying, on on multiplying by, on multiplying by ten, आप लोग भी कॉपी में करते रहिए, टेन we get, दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, तो दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक पॉइंट जो है राइट हैंड साइड में शिफ्ट हो जाएगा, इधर चला आएगा गाइस। तो मैं इसको लिख सकता हूं कि now this is three point three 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 three, और ये थ्री भी इनफाइनाइटली मूव करेगा आगे, and this is equals to ten times of x, दस एक्स हो जाएगा। अब देखिए थोड़ा सा इसको ध्यान दीजिए कि मैं थ्री पॉइंट थ्री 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 को कैसे लिख सकता हूं, three plus zero point three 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 three, इस तरह से भी लिख सकता हूं क्या, इक्वल्स टू टेन एक्स।
बात है समझ में? अब थ्री पॉइंट, ये थ्री प्लस जैसे ही पॉइंट वाला हमने वैल्यू लिखा हुआ है, ये वाला, ये वाला value, this value is again our x, जो हमने एक्स माना हुआ था वही एक्स है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे लिख पाऊंगा कि मुझे पहला जो है मिला थ्री मिला और ये वाला तो एक्स ही मिला मुझे, and this is ten times of x. तो नाउ आई कैन राइट, ये एक्स तो उधर चला गया, तो three equals to ten minus ten x minus x मिल गया। Now this can be written as nine x equals to three, तो देयरफॉर एक्स की वैल्यू मुझे थ्री बाई नाइन यानी कि वन बाई थ्री मिला। बात आया समझ में क्या सभी को? एक बार कंफर्म कर दीजिए ये और नो में,
यस सर, समझ में आ गया।
Yes sir.
ठीक है। तो यहां पर आपको ये समझना होगा कि जितने यूनिट का ब्लॉक है उतने से आपको मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। अब चलिए मैं एक और क्वेश्चन देता हूं। लेट से मैंने आपसे पूछा ये कि राइट, राइट वन पॉइंट वन पॉइंट या थ्री पॉइंट ले लें, चलिए थ्री पॉइंट टू सेवन का ब्लॉक ले रहे हैं, राइट थ्री पॉइंट टू सेवन, और इस पर मैं बार ले रहा हूं, टू सेवन का bar in form of, in the form of P by Q. चलिए ये क्वेश्चन है पी बाई क्यू, इसको पी बाई क्यू के रूप में आपको लिखना है। सभी लोग ट्राई कीजिए तो एक बार। आदित्य का आंसर आ गया, हम्म, आदित्य का आंसर आया।
सर आंसर सेंड कर दिए।
सर तीन सौ सत्ताईस बाई निन्यानवे है।
और लोग, हम्म, तीन सौ सत्ताईस आ रहा है, तब तो मुझे चेक करना पड़ेगा।
सर three two seven by ninety nine.
देखिए Okay देख लेते हैं, क्योंकि आदित्य का three twenty four divided by ninety nine आ रहा है। तो देखिए मैं क्या करूंगा, अच्छा वही आएगा three point two seven two seven two seven, इस तरह के ब्लॉक इनफाइनाइटली मेनी टाइम्स मिल रहेंगे, तो इसको मैं एक्स मान लेता हूं।
Yes sorry sir, वही आएगा सर।
और लोग रिप्लाई नहीं कर रहे हो, हो ना सभी लोग यहीं पे? अच्छा तीन ही लोग क्लास कर रहे हो क्या?
यस सर।
और लोग कहाँ चले गए? ये तो बड़ा दिक्कत वाला बात हो गया।
सर आज वेदर खराब है।
अच्छा वेदर खराब है तो, तो मुझे ज्यादा पढ़ाना नहीं चाहिए आज।
Sir three two four by ninety nine आया।
अच्छा three two four divided by ninety nine, बहुत अच्छे। तो देखिए यहाँ पे एक्स मैंने बताया था जितने यूनिट का लेंथ हो उतने उतने जीरो वाले के नंबर के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मैं यहाँ पे टेन के सॉरी हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई करूंगा। On multiplying by hundred, multiply multiply by hundred we get, क्या मिलेगा मुझे? तो यहाँ पे मिलेगा तीन सौ सत्ताईस। कितना मिलेगा? तीन सौ सत्ताईस point two seven two seven two seven and so on equals to यहाँ पे मुझे मिल जाएगा hundred x, right, hundred x मिल जाएगा। अब मैं इसको लिख सकता हूं कि हंड्रेड एक्स मिल जाएगा, तो यहां पर देखिए इसको मैं तीन सौ चौबीस प्लस इसमें से तीन निकाल दिया तीन सौ सत्ताईस में से, तब मैं three point two seven two seven two seven इसके फॉर्म में लिख सकता हूं, and this is equal to hundred x. Now I can write कि मुझे ये जो नंबर तीन सौ चौबीस तो मिल ही गया है और ये वाला मुझे x मिल जाएगा, and this equals to hundred x. Therefore x की वैल्यू जो है वो आएगा तीन सौ चौबीस divided by nine nine ninety nine. ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन कीजिए। Write write four point two three four seven four seven four seven in the form of in the form of P by Q. इसको P by Q के फॉर्म में लिखें, ट्राई कीजिए तो सभी लोग। मुझे आगे खींचने का मैं मन नहीं कर रहा है, अदरवाइज सबको बड़ा प्रॉब्लम होने वाला है। जेन्युइन रीजन भी है।
सर ऊपर में रिकरिंग नहीं ना है?
हम लोग यहीं पे अब, हाँ अच्छा अच्छा सॉरी, रिकरिंग नहीं दिखाएं क्या? रिकरिंग होगा। हम लोग क्लास को इसी क्वेश्चन पे फिनिश करते हैं, ठीक है। ये चलिए आपका होमवर्क भी रहा, क्योंकि आगे दिक्कत होने वाला है, क्योंकि आगे मैं बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट लिखवाने वाला हूँ, तो सबको बड़ा दिक्कत होने वाला है, ठीक है।
Sir four वन sir four one nine two four by ninety nine hundred.
इसको आप, हाँ हाँ
Nine hundred yes sir.
कितना आ रहा है?
Four one nine two four by ninety nine hundred.
Four one nine two
Four by ninety nine hundred.
four नाइन्टी नाइन डबल ज़ीरो यहाँ पे।
हंड्रेड यस
सबका आ रहा है क्या?
सर यही आ रहा है। Yes सर.
अच्छा यही है। ठीक है तो अब यही आंसर भी होना चाहिए।
यस सर यही आएगा।
ठीक है तो आज के लेक्चर में इतना ही। ठीक है, आपको होमवर्क सेंड कर दूँगा आज मैं ग्रुप में, और जितना पढ़ाया हूँ उसी के अकॉर्डिंग। और फिर हम लोग यहाँ से इस डे, डेसिमल एक्सपेंशन के ऑब्जर्वेशन अभी कुछ स्टेटमेंट्स लिखवाने वाले हैं, लेकिन आई थिंक आज के क्लास में नहीं लिखना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में देखेंगे उसको हम लोग। ठीक,
bye sir.
Bye bye
Bye sir.
Bye sir.
Bye bye.